Hello everyone, welcome to Tarot card 24/7 YouTube channel. आप सभी का स्वागत है। ये जो रीडिंग है ये रिकॉर्डेड फॉर्म में कर रही हूँ क्योंकि I don't know why WiFi बिल्कुल भी नहीं चल रहा है और मैं इसे लाइव ही करने वाली थी, बट यूनिवर्स में भी ये चाहती है कि मैं इसे रिकॉर्डेड फॉर्म में करूँ। बहुत डिटेल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, टाइमलेस रीडिंग है। जब भी आप इस रीडिंग को देखोगे तब से नेक्स्ट थ्री मंथ आपकी लाइफ में क्या चेंजेस आने वाले हैं, क्या कुछ होने वाला है, वो सारे पॉइंट्स हम यहाँ कवर अप करेंगे। Okay, I will request you to all, please आप लोग इस रीडिंग को ध्यान से देखना, पॉइंट्स जो है बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करना एंड नोट डाउन कर लेना, ठीक है। एंड जनरल रीडिंग है तो हो सकता है कि कुछ पॉइंट्स आपसे कनेक्ट करे, कुछ नहीं, सो परेशान नहीं होना है। अगर कुछ कनेक्ट नहीं करता है तो आप उसे स्किप कर सकते हो। और मेरा जो मोटिव है रीडिंग करने के पीछे बस वो ये है कि मैं आपके लाइफ में पॉजिटिविटी लेकर आ सकूँ, अबंडेंस लेकर आ सकूँ। अब आपको कैसे अपनी पाइल पिक करना है, सबसे पहले पाइल क्या होता है, पाइल या ग्रुप हम बोल सकते हैं। आपके सामने दो कार्ड्स मैंने ऊपर रखे हुए हैं, साथ ही साथ दो ब्यूटीफुल एंजल है, दोनों ही ग्रीन कलर की हैं। इट्स रिप्रेजेंट लॉर्ड गणेशा से मैं ग्रीन कलर को कनेक्ट करने की कोशिश करती हूँ, तो दोनों ही एंजल। और आज का दिन भी एम आई राइट, तो अगर ये रीडिंग अपलोड हो जाए आज, सो आज वेनसडे है, सो मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूँगी। पहले आप अपनी आंखें बंद करेंगे, भगवान जी को याद करेंगे, जिस रूप में आप यूनिवर्स को, एंजल्स को, भगवान जी को मानते हो। देन उसके बाद ये दोनों पाइल में से एक पाइल पिक करना है। ऐसा हो सकता है कि आपको ये वाली एंजल ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है, लाइट ग्रीन कलर की। ऐसा हो सकता है कि आपको डार्क ग्रीन कलर वाली एंजल ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है। अगर कोई कन्फ्यूज़न है या कोई दिक्कत हो रही है तो आप the lovers and nine of pentacles के कार्ड की मदद से भी अपनी पाइल पिक कर सकते हैं। आई होप आपको कार्ड्स प्रॉपरली दिख रहे होंगे और मेरी वॉइस भी सही सही आ रही होगी, ठीक है। सो प्लीज़ अगर आप लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो तो आई रिक्वेस्ट यू कि सब्सक्राइब कर लेना, फॉलो कर लेना मुझे Instagram पे। अगर कोई मुझसे पर्सनल रीडिंग लेना चाहता हो तो आप लोग मुझे मैसेज ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। डीएम कर सकते हो Instagram पे या फिर मेल कर सकते हो, ठीक है। तो मेल आईडी भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। गाइस प्लीज़ ये जो रीडिंग है कलेक्टिव रीडिंग है, टाइमलेस रीडिंग है ना, तो प्लीज़ आप इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना। ये जब भी आपके सामने आई तब से आपके लिए मैसेजेस रहेंगे। बहुत डिटेल रीडिंग होने वाली है, बहुत अच्छे से इस रीडिंग को सुनना कंसंट्रेशन के साथ, ठीक है। सबसे पहले अगर आपने पिक कर लिया हो तो हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं पाइल नंबर वन से, ओके। पाइल नंबर वन, अगर आप लोगों ने ये ग्रीन कलर की एंजल, लाइट ग्रीन कलर की एंजल पिक करी है तो लेट्स सी डिवाइन की तरफ से आपके लिए क्या मैसेजेस है, क्या गाइडेंस है।
ओके गाइस, सो अगर आपने लवर्स का कार्ड पिक किया है तो लेट्स सी डिवाइन आपको क्या बताना चाहती है, आपकी लाइफ में क्या आपको चेंजेस आने वाले हैं। फर्स्टली मैं आपको बता दूं, अगर आपने ये कार्ड पिक करा है तो यू वांट कि मेरी लव लाइफ ठीक हो जाए सबसे पहले, या फिर मुझे कुछ इस टाइप से भी वाइब्रेशन आ रही है इस कार्ड से कि आप चाहते हो कि सब कुछ ठीक हो जाए। आ, कहीं ना कहीं आपने किसी फेस पे किसी आ, I don't know why but थोड़ा सा कंफ्यूजिंग वाली मुझे एनर्जी दिख रही है, या फिर ऐसा दिख रहा है कि आपने बहुत सारी चीज़ें सही सहन करी होगी, सही होगी, तो आप चाहते हो कि वो चीज़ें सॉर्ट हो जाएं। मेरी ज़्यादा इच्छा तो नहीं है भगवान जी, पर कुछ छोटी सी इच्छाएं हैं, कुछ छोटी सी विशेस है, अगर आप वो पूरा कर देते तो बहुत अच्छा होता। सो, कुछ इस टाइप की एनर्जी आपकी हो सकती है। आप बस ये चाहते हो कि आप अपनी फैमिली के साथ, अपने लव वंस के साथ एक बहुत क्वालिटी टाइम, एक बहुत प्यारा सा समय बिताओ और खुश रहो। मे बी आपका ये नहीं होगा कि मुझे ये भी चाहिए वो भी चाहिए, नहीं, आपका ये है कि मुझे पीस चाहिए, मुझे कामनेस चाहिए। अगर मैं कनेक्ट करने की कोशिश करूँ आप लोगों को, मे बी कुछ लोग कनेक्ट होंगे। सो आप लोग red, white, black, green wear कर कर बैठे होंगे। एक और चीज़ मुझे दिख रही है, maybe you are waiting for a true love, maybe you are waiting for a justice, या फिर आप ये चाहते हो कि कोई आपको अप्रोच करे, कोई आपकी लाइफ में सही पर्सन आए, आपको सही रास्ता दिखाए, या आप किसी गुरु की तलाश भी कर रहे होंगे, या आप किसी चीज़ को लेकर आप ये जानना चाहते होंगे कि क्या ये चीज़ मेरे लिए वर्कआउट होगी, क्या ये चीज़ सही है मेरे लिए, क्या ये चीज़ सही रहेगी। तो कुछ इस टाइप की एनर्जी, कुछ इस टाइप के वाइब्रेशंस मुझे यहाँ आपसे दिख रहे हैं। एंड यस, आपके दिमाग में बहुत सारे थॉट्स भी आ रहे हैं, साथ ही साथ एक क्वेश्चन ये भी आ रहा है, क्या ये सही होगा, क्या मुझे इसी डायरेक्शन में आगे बढ़ना चाहिए, क्या चीज़ें वर्कआउट करेगी, क्या मैंने जिस तरीके से प्लान सोच के रखे हैं उस तरीके से सब कुछ होगा। तो कुछ इस टाइप की एनर्जी और इस टाइप के वाइब्रेशंस भी मुझे आपके दिख रहे हैं। Okay, let's take a card. Tarot से देखते हैं और क्या मैसेजेस हैं आपके लिए। Three of cups, cups and hierophant. बहुत ज़्यादा थ्री की एनर्जी मुझे यहाँ फील हो रही है, फोर एंड थ्री की एनर्जी। सो ये जो रीडिंग है नेक्स्ट थ्री मंथ आपका कैसा रहेगा इसी पे है। तो yes, you are desperately waiting for that reading कि आने वाला तीन महीना मेरी लाइफ में कैसा रहेगा, क्या कुछ लेकर आएगा, कैसे चीज़ें वर्कआउट होगी और किस तरीके से नहीं होगी। एक और चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है कि आप लोग किसी चीज़ का सेलिब्रेशन करते हुए दिख रहे हो। नेक्स्ट थ्री मंथ में आपकी लाइफ में मुझे सेलिब्रेशन आते हुए दिख रहा है। आप लोग इमोशनली स्ट्रांग होते हुए दिख रहे हो एंड साथ ही साथ आप अपनी लाइफ में नॉलेज के टूवर्ड्स बहुत आगे जाते हुए दिख रहे हो। बहुत बहुत पॉजिटिविटी, बहुत सारी जजमेंट और लाइक judgement मतलब बहुत सारी चीज़ें आपकी लाइफ में ऐसा हुआ होगा, किसी ने आपके साथ ये कर दिया, किसी ने आपके साथ वो कर दिया, तो उन सारे क्वेश्चंस के आंसर्स, उन सारे क्वेश्चंस के जो रिज़ल्ट है आपके फेवर में आते हुए दिख रहा है, आपके साथ जस्टिस होते हुए दिख रहा है। एंड आप आप डिवाइन को थैंक यू बोलते हुए दिख रहे हो हर वो चीज़ के लिए जो डिवाइन ने आपके लिए करी है। कुछ इस टाइप के वाइब्रेशंस या कुछ इस टाइप की एनर्जी मुझे दिख रही हैं। हायरोफेंट के जस्ट ऊपर जस्टिस का कार्ड है, इट्स रिप्रेजेंट कि आप बहुत टाइम से जस्टिस के लिए वेट कर रहे हो। आप अभी जिस चीज़ के ले लेकर परेशान हो, इमोशनली आप लोग मुझे डिसबैलेंस लग रहे हो, कप्स की एनर्जी बहुत ज़्यादा दिख रही है, तो मुझे दिख रहा है आगे चल के विद इन नेक्स्ट थ्री मंथ आप उस चीज़ में स्ट्रांग बन जाओगे, आप इतना ओवर थिंकिंग नहीं करोगे, इतना परेशान नहीं रहोगे। तो कुछ ये वाइब्रेशंस और कुछ ये एनर्जी मुझे दिख रही है। लेट्स सी टी लीव से कि आपके लिए और क्या मैसेजेस हैं। आप लोग अपने पैशन को फॉलो करते हुए दिख रहे हैं एंड यस उस डायरेक्शन में आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हो। बहुत सारी खुशियाँ आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही हैं। चीज़ों को आप लेट गो करना सीख रहे हो और अपनी लाइफ में फ़न जो है वो लाने की कोशिश कर रहे हो, फ़न को ला लाते हुए आप आगे बढ़ रहे हो। इस कार्ड को मैंने स्किप किया था but still this card coming like गिर कर आया था ये कार्ड स्टार का। तो यस, अगर आप लोग सक्सेस मैनिफेस्ट कर रहे हो कि मुझे इस काम में, मुझे इस चीज़ में सक्सेस मिल जानी चाहिए, डिवाइन प्लीज़ प्लीज़ मुझे सक्सेसफुल पर्सन बना दो, प्लीज़ डिवाइन मेरी लाइफ में चीज़ों को बेटर कर दो। तो अगर आप लोग ऐसा प्रेयर कर रहे हो तो यस आपको सक्सेस मिलने वाली है। साथ ही साथ बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मैं देख रही हूँ आपकी लाइफ में आते हुए and yes you are playing a great role, ठीक है। एंड लेट्स सी और क्या मैसेजेस हैं और क्या गाइडेंस है लॉर्ड गणेशा की तरफ से। डिटर्मिनेशन, ओके सो फर्स्टली आपको कहा जा रहा है कि आप जितना डिटर्मिनेशन के साथ, जितना पॉजिटिविटी के साथ वर्क करोगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। एंड रूट चक्रा मेडिटेशन अगर आप करते हो तो बहुत अच्छा होगा आपके लिए। And the second one is transformation. आपकी पर्सनालिटी में, आपके रहने में, आपके बात करने में, आपके लोगों को चीज़ों को समझाने में चेंज आते हुए दिख रहा है। एंड यस डेस्टिनी आपके साथ मुझे दिख रही है एंड चीज़ें आपकी लाइफ में बहुत बेटर होते हुए दिख रही हैं। यू कैंट इमेजिन कि ये चीज़ें इस तरीके से वर्कआउट हो जाएगी या हो जाएगा, और वो हो रहा है। कहीं ना कहीं मुझे दिख रहा है कि आपके हार्डवर्क का रिजल्ट आपको मिल रहा है एंड आपकी लाइफ में बहुत सारे पॉजिटिव चेंजेस मुझे आते हुए दिख रहे हैं। एक और चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगी कि आप लोग इस बार मतलब like to be very honest मैं आपको ये बोलूँगी कि आप थोड़े प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ आगे बढ़ते हुए दिख रहे हो। And yes you are working on your security, like financial stability, like कि कैसे मैं ये काम कर कर अपने आप को सिक्योर करूँ या इन फ्यूचर मुझे किसी चीज़ की नीड पड़े तो मैं इस काबिल हूँ कि मैं वो चीज़ खुद अर्न कर सकूँ। तो ये वाली एनर्जी मुझे दिख रही है। हेल्थ वाइज अगर कुछ भी आपको दिक्कतें चल रही है तो वो मुझे रिकवर होते हुए दिख रही है। आप प्रॉपर कंसल्ट ले लेना अगर बहुत ज़्यादा दिक्कत है तो। एंड यस आपको अपने लाइफ पर्पस के बारे में भी पता चलते हुए मुझे दिख रहा है। Yes let's see more cards आपके लिए क्या गाइडेंस है, क्या मैसेजेस हैं। ओके सी आपको मैं यही बोलूँगी कि आपको अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है गॉसिप करने में या इधर उधर की चीज़ों में अपना टाइम स्पेंड नहीं करना है। आपकी जो डेस्टिनी है वो आपके साथ है, तो आपको अपने टाइम को यूटिलाइज़ करने के लिए कहा जा रहा है, आपको अपनी एनर्जी को यूटिलाइज़ करने के लिए कहा जा रहा है, आपको पॉजिटिविटी के साथ आगे रहने के लिए कहा जा रहा है। जितना ज़्यादा आप हार्डवर्क करोगे उतने अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। So it's very good time for success, for abundance. अगर आप अपनी लाइफ में सक्सेस चाहते हो, अबंडेंस चाहते हो, तो मैं आपको यही बोलूँगी कि अननेसेसरी जगह पर अपना टाइम वेस्ट करना बंद कर दो, ठीक है। मंडे का दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। टेक अ स्क्रीनशॉट, आप ये डेज जो है इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, day and date, okay. Today, so today is a Wednesday, so Wednesday is important for you. I don't know कि मैं ये रील कब पोस्ट करूँगी या कब ये पोस्ट होगा, बट आप प्लीज़ जब भी ये रील पोस्ट हो वो दिन या वेनसडे का दिन ज़रूर नोट डाउन कर लेना। एंड द फ्राइडे, ये कुछ दिन हैं जो आपकी लाइफ में इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। And Sunday, so please take a screenshot for a days. Very like चार दिन आपके लिए आए हैं। अगर मैं कहूँ तो गलत नहीं होगा कि पूरा ही वीक जो है आपके लिए बहुत अच्छा होगा। एंड अगर आप टाइमिंग की बात करें तो एक बजे, दो बजे, तीन बजे एंड सिक्स ओ क्लॉक, ठीक है। सो ये कुछ टाइम हो सकता है आपके लिए इम्पोर्टेंट हो या इस टाइम ड्यूरेशन पर आपके काम बनने लगे। Take a screenshot, okay okay. Date अगर देखी जाए तो ट्वेंटी वन, सिक्सटीन, आपके लिए एक भी मंथ नहीं आया है, okay. Eighteen, thirty and the last one is twenty nine. So ये डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। मे बी आपका बर्थडे हो या आपके पार्टनर का बर्थडे हो, आपके फैमिली मेम्बर का बर्थडे हो, या अगर या फिर आप ऐसा देख सकते हो कि ये जो डेट है ये आपके लिए कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। You get good news on that dates. Take a screenshot, okay. Let me check और क्या गाइडेंस है। Okay, king of wands, queen of wands, okay, what a combination. Knight of wands, guys, very passionate energy. तीनों ही कार्ड वॉन्ड्स के आए हैं। The last one is four of pentacles, okay. So इसे मैं अपने हाथ में ही रखती हूँ अभी। सो, सबसे पहले तो मैं आपको ये बोलूँगी, आपको अपनी इनर वॉइस को, आपको अपनी इनर स्ट्रेंथ को पहचानने के लिए कहा जा रहा है डिवाइन की तरफ से। आप जितने जल्दी अपनी इनर स्ट्रेंथ को पहचानोगे उतने जल्दी आप सक्सेस के टूवर्ड्स आगे बढ़ोगे। और आपको कहा जा रहा है कि सेल्फ डाउट को, जो आपके अंदर सेल्फ डाउट है, लो ऑफ कंसंट्रेशन है, उससे आप रिलीज़ करके आगे बढ़ो। एंड एक और चीज़ मैं आपको बोलूँगी, कभी कभी ना क्या होता है, चीज़ों को एक पर्टिकुलर मैनर से अगर अगर आप लोग चाहो तो फॉलो करो तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और मुझे यहाँ एनिमल की एनर्जी फील हो रही है। May be next three month में आप किसी एनिमल के साथ अपना अच्छा टाइम स्पेंड करो या आप किसी बच्चों के साथ अपना टाइम स्पेंड करते हुए दिख रहे हो, एक सेटिस्फेक्शन आपको मिलते हुए दिख रहा है। एंड कैंडल एंड सी तीनों ही कार्ड में इन्होंने अपने हाथ में कुछ ना कुछ कैरी करके रखा है, तो आप बहुत ज़्यादा एक्टिव हो। Maybe you are that kind of person कि आपके पास कुछ क्रिएटिविटी हो, लाइक like, आप आर्टिस्ट हो, हाथ से कोई वर्क करते हो, तो मुझे ऐसा भी दिख रहा है। आप मेकअप आर्टिस्ट हो सकते हो, आप सेल्स में वर्क कर सकते हो, या फिर आप ट्रैवलर हो सकते हो, कुछ इस टाइप की एनर्जी मुझे दिख रही है, या फिर आपकी ये हॉबीज़ हो सकती हैं। आप लोग स्पिरिचुअल लाइफ में आगे बढ़ते हो मुझे दिख रहा है, एंड साथ ही साथ खुद पर ध्यान दे रहे हो। आप अपना लुक चेंज कर सकते हो, हेयर स्टाइल हो गया या पहन कपड़े पहनने का तरीका हो गया, उसमें चेंज करते हुए दिख रहे हो। आपका एक नज़रिया बदल रहा है लोगों को देखने का और लोगों को समझने का। And four of pentacles it's represent कि आप अपने आप को बहुत अच्छे तरीके से ट्रीट कर रहे हो। मे बी अभी तक आपने अपने आप को वो ट्रीटमेंट नहीं दिया या उस एनर्जी से ट्रीट नहीं किया जो कि आपको करना चाहिए था। सेल्फ लव की कमी हो सकती है, बट राइट now आज से ही मैं बोलूँगी कि आप अपने ऊपर पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो, अपनी एनर्जी को बैलेंस कर रहे हो। एंड अगर गॉड की तरफ से देखूँ तो ये कार्ड मुझे कहीं ना कहीं ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपके अंदर आर्ट तो है, या आप सिंगर हो सकते हो, डांसर हो सकते हो, या आर्टिस्ट हो सकते हो, या मल्टीटास्किंग वर्क करना होगा। आपके अंदर कोई ना कोई खूबी तो है, ठीक है। सो आपको इस पर वर्क करने के लिए कहा जा रहा है। एंड यस, इकोनॉमिकली मुझे आपकी ग्रोथ दिख रही है एंड आपकी जो माइंड में आइडियाज़ है, विल पावर्स है, वो भी मुझे इंक्रीज़ होते हुए दिख रही है। एंड एक और चीज़ मैं आपको बोलूँगी, you are in divine protection. So आप डिवाइन के प्रोटेक्शन में हो और बहुत अच्छे रिजल्ट्स और बहुत सारी पॉजिटिविटी डिवाइन आपकी लाइफ में लेकर आएगी। Group number one, I will request you to all kindly share your feedback कि आप किस पॉइंट से कनेक्ट करें या आपको ये रीडिंग कैसी लगी। कमेंट बॉक्स में सबको अपना फीडबैक SHARE करना है। एक और चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगी कि पॉजिटिव रहो, पास्ट के बारे में मत सोचना, अभी आपको आगे बढ़ना है और बहुत कुछ करना है। It's very high time, it's very golden time to you to get success and abundance in your life. चीज़ों को बैलेंस करते हुए आप आगे बढ़ो। गाइज़, अगर आप लोगों को मेरी रीडिंग अच्छी लगती है तो आप लोग डोनेट कर सकते हो। Donation के लिए मैं U P I I D mention कर दूँगी एंड साथ ही साथ आप superchat भी कर सकते हो, ठीक है। और अगर कोई मेंबरशिप लेना चाहता है तो मेंबरशिप भी ले सकता है। प्लीज़ आप चीज़ों को एक बार चेकआउट कर लेना अगर आप मेंबरशिप ले रहे हो तो। अगर आप लोगों ने मुझे अभी तक फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ फॉलो कर लेना Instagram पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। साथ ही साथ मैं व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक भी इसके डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी, सो वहाँ से आप व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड हो जाओगे, वहाँ लिंक डायरेक्ट मिल जाती है जब भी लाइव इवेंट होता है। कभी-कभी यूट्यूब पे लाइव आने के बाद नोटिफिकेशन नहीं आता है।
और अगर मैं आप लोगों को बोलूँ तो आप लोग कमेंट बॉक्स में थैंक यू यूनिवर्स का कमेंट करोगे और आप मुझे बताओगे कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी, ठीक है। So I am waiting for your feedback. I hope आप लोग कनेक्ट करे होंगे। नेक्स्ट थ्री मंथ आपके कैसे होंगे और क्या-क्या चेंजेस आएंगे। Have patience, be positive and कोशिश करो अपनी लाइफ में हम चीज़ों को और कैसे बेहतर कर सकते हैं। पास्ट में स्टक नहीं रहना है, चीज़ों को रिलीज़ कर कर आगे बढ़ने के लिए आपको कहा जा रहा है। See you in next reading. Hello group number two, अगर आपने ये green angel, dark green angel को पिक किया है तो this message for you, this reading for you. आपको कैसे पाइल पिक करना है ये मैंने इंट्रो में बताया था। सो अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ आप चेकआउट कर सकते हो। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरी वॉइस सुन रहे हो तो please subscribe my channel and follow कर सकते हो Instagram पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। व्हाट्सअप ग्रुप की लिंक भी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगी, ठीक है। सो फर्स्टली अगर आपने ये ग्रीन कलर की एंजल को पिक किया है सो मैं आपको ये बता दूँ कि maybe you are doing your best but आपको आपके हिसाब से शायद रिजल्ट्स नहीं मिल रहे होंगे या फिर कुछ ऐसी सिचुएशन होगी कि आपको समझ नहीं आ रहा होगा कि अब आगे क्या। Like I don't know why that words come कि अब आगे क्या, तो कुछ इस टाइप की एनर्जी है। सो यू आर वेटिंग कि आने वाले थ्री मंथ्स जो है वो आपके लिए क्या लेकर आएंगे, क्या होगा, क्या कुछ चेंजेस होंगे। तो ये कुछ इस टाइप की मुझे एनर्जी दिख रही है। एंड येस, सबसे पहले तो मैं आपकी अभी करंट एनर्जी बता दूँ। आप लोग कोशिश करते हो बहुत पॉजिटिव रहने की, बहुत सारी आ, अपनी एनर्जी को बैलेंस करने की, बट समहाउ कंडीशन कुछ ऐसी हो जाती है कि आप अपनी एनर्जीज़ को या आप जितना बेस्ट करना चाहते हो वो नहीं कर पाते हो, ठीक है। लाइक मतलब आप अभी हीलिंग की जर्नी पे मुझे आगे बढ़ते हुए दिख रहे हो, तो आप चीज़ों को रिलीज़ कर रहे हो, तो you are facing some kind of negativity. Like क्योंकि जब हम किसी चीज़ को रिलीज़ करते हैं, हमारी बॉडी से बाहर निकाल के फेंकते हैं, तो थो, थोड़ा ना थोड़ा हमें पेन होता है। सो, आप बस ये चाहते हो कि सब कुछ ठीक हो जाए, तो सब कुछ ठीक करने के लिए आप लोग हील कर रहे होगे और जैसे जैसे आप हील कर रहे हो खुद को, तो आपको ऐसा फील हो रहा होगा मुझे तो पहले से ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, या फिर मैं मेडिटेशन कर रही हूँ, मैं ग्रैटिट्यूड फॉलो कर रही हूँ, मैं होपोनोपोनो प्रेयर कर रही हूँ या कर रहा हूँ, बट स्टिल मेरे साथ सब कुछ उल्टा क्यों हो रहा है, मैं अपनी चीज़ों को टाइम पे परफॉर्म क्यों नहीं कर पा रही हूँ या टाइम पे परफॉर्म क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, क्यों मेरे दिमाग में ओवर थिंकिंग आ रही है, क्यों मुझे इतना टाइम लग रहा है, आखिर कब मेरा टाइम आएगा। तो कुछ ये एनर्जी आपकी ऐसी हो सकती है, या फिर आप इस चीज़ के बारे में सोच रहे होंगे। तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि आपको ओवर थिंकिंग नहीं करना है, परेशान नहीं होना है। अगर ऐसा हो रहा है meaning you are on right track और कहीं ना कहीं आप डिवाइन से कनेक्ट हो रहे हो, डिवाइन आपकी हेल्प कर रहे हैं। अगर मैं बात करूँ कि आप किस तरीके से कनेक्ट कर सकते हो इस रीडिंग को देखते हुए, मे बी आप इस रीडिंग को अपने बेड पर, अपनी एक बहुत ऐसी जगह जहाँ बैठकर आपको बहुत अच्छा लगता है, आप वहाँ पर बैठकर इस रीडिंग को देख रहे हो।
अब सबके लिए वो जगह अलग अलग हो सकती है या फिर कोई ऐसी जगह जहाँ बैठकर मतलब नॉर्मली लोग रीडिंग नहीं देखते और आप देख रहे होंगे। You feel कि मेरे लिए कुछ तो मैसेज होगा। एंड अगर मैं बात करूँ तो आपने white yellow grey black colour wear करा हो सकता है। एंड आप बेड पर हो सकते हो, साथ ही साथ आपको अभी राइट now किसी टाइप की आप नेगेटिव सिचुएशन से डील कर रहे हो या बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हो, आपके मूड स्विंग्स हो रहे हो, आपको समझ नहीं आ रहा है कि मुझे किस तरीके से वर्क करना चाहिए, किस तरीके से चीज़ें बेटर हो जाएगी, किस तरीके से नहीं होगी। तो ये सारे क्वेश्चंस आपके दिमाग में चल रहे हो। Yes you will get good result in your field. आप जिस भी सेक्टर में हो, जिस भी जगह पर हो, वहाँ पर अच्छे रिजल्ट्स आपको मिल रहे हैं। बट कहीं ना कहीं आप इस चीज़ पर सोच विचार भी कर रहे हो कि अभी तो मिल रहा है बट आगे चलकर भी सब कुछ वैसा रहेगा कि नहीं रहेगा। And yes you are facing some kind of negativity in your life मतलब मे बी टॉक्सिक रिलेशनशिप या किसी चीज़ को हील नहीं कर पाना या हील कर रहे हो बट कोई पर्टिकुलर साइकिल है जो बार बार आपके साथ चल रहा है, आपके अंदर बहुत सारी चीज़ें घूम रही है, आपको समझ नहीं आ रहा है कि ये चीज़ें कैसे ठीक होगी, कैसे मेरी लाइफ में कामनेस आएगी, कैसे मेरी लाइफ में स्टेबिलिटी आएगी। Yes you are on the path of stability and career में ग्रोथ आपको मिल रही है धीरे धीरे, मैं बिल्कुल डिनाई नहीं करूँगी बट थोड़े से क्वेश्चंस हैं। ये क्वेश्चन आप इस रीडिंग को जब देख रहे हो तभी आपके माइंड में होंगे और इस क्वेश्चन के आंसर्स कहीं ना कहीं आप ढूँढने की कोशिश कर रहे होंगे। एक और चीज़ मैं बोल सकती हूँ, ऐसा हो सकता है कि आप पाइल नंबर टू के, पाइल नंबर वन के टूवर्ड्स भी थोड़े से अट्रैक्टिव हुए हो, तो अगर ऐसा है तो प्लीज़ आप चेक कर सकते हो पाइल नंबर वन की रीडिंग। ओके, लेट्स चेक और क्या मैसेजेस हैं और क्या गाइडेंस है आपके लिए Tarot की तरफ से। फूल का card, see the combination nine of pentacle and the fool. मुझे यही वाइब्रेशन आ रही थी कि आप लोग एकदम सही रास्ते पर हो। अगर आपके दिमाग में चीज़ें चल रही है क्या मैं राइट ट्रैक पर हूँ, क्या इस रास्ते पे चलकर मुझे सक्सेस मिलेगी, तो यस आपको सक्सेस मिलेगी। Maybe you are seeing too much angel number, like अभी मैंने क्लेम किया twenty one twenty one recording video का टाइमिंग, सो आपको एंजल नंबर दिख सकते हैं एंड यस आप राइट ट्रैक पर हो। आपके वेल विशर्स, आपके गाइडर्स आपको बहुत सारी प्रेयर्स दे रहे हैं, मतलब लाइक आपके आशीर्वाद दे रहे हैं एंड बहुत कोई है जो आपके लिए प्रे कर रहा है, आपके लिए विश कर रहा है और आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी लाने के लिए आगे बढ़ रहा है। आपको मैं यही बोलूँगी कि ज़्यादा लो ऑफ एनर्जी में नहीं जाना है, आपको बस ये चीज़ मेक श्योर करना है कि you will do your best at any condition. आप अगर अभी उतने कंफर्टेबल नहीं हो तो बट मतलब like for example you are dealing some kind of headache right now, so मैं आपको बोलूँगी कि ओके आपको हेडेक हो रहा है, आप फोर आवर्स नहीं पढ़ सकते बट एटलीस्ट आप वन आवर्स पढ़ सकते हो। तो आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है बहुत ज़्यादा, थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ चलेगा बट एक्सट्रीम लेवल पर नहीं करना है, अदरवाइज़ दिक्कत हो सकती है। ओके, एंड बिल्कुल परेशान नहीं होना है ये डिफ़िकल्ट सिचुएशन या कोई भी ऐसी सिचुएशन जिससे आप डील कर रहे हो, कोई एक ऐसा पैटर्न जो रेगुलर बेसिस पे आपकी लाइफ में हो रहा है, वो मुझे बहुत जल्दी आपकी लाइफ से जाते हुए दिख रहा है। बट आपको इसको लेकर क्लियर होना है कि नहीं चाहिए मुझे, stop, I don't need this chapter in my life. Divine, मैं इसे अपनी लाइफ से बाहर निकालने के लिए हर वो मुमकिन कोशिश करूँगी जो मुझे करनी चाहिए। इस एटीट्यूड के साथ आपको आगे चलने के लिए कहा जा रहा है। यस, मुझे ये एनर्जी फील हो रही थी। मे बी ऐसा हो सकता है कि अभी आपके अकॉर्डिंग चीज़ें नहीं वर्क करी। मैंने पहले भी बोला था, आपने सोचा होगा कि आज मैं सिक्स आवर पढ़ लूँ या मैं आज ये कर लूँ वो कर लूँ, but it's not happen. So उसको लेकर परेशान नहीं होना है। अगर कोई चीज़ नहीं हो रही है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ रीज़न होगा, रीज़न डिवाइन को पता है। तो प्लीज़ आप पेशेंस रखिए, डिवाइन पे बिलीव रखिए, ठीक है। एंड यस, आपकी लाइफ में मुझे सेलिब्रेशन, एंजॉयमेंट एंड फन आते हुए दिख रहा है। Like to be very honest, इस कार्ड को मैं नहीं ले रही थी, बट अगेन जब मैंने शफल किया तो ये कार्ड फिर से निकल कर आया। So it's really good. Okay, so मैं एक चीज़ बता दूँ कि आप में से मैंने बोला था कि आप किसी एक पैटर्न को, किसी एक चीज़ को डील कर रहे हो, वहाँ आपको दिक्कत आ रही है। अगर आप वहाँ स्टक हो, लाइक किसी मेल के साथ आपका रिलेशनशिप, आपके फ्रेंड हो सकते हैं, आपके बॉयफ्रेंड हो सकते हैं, आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, पेरेंट्स में फादर हो सकते हैं या आपका ब्रदर हो सकता है, उसके साथ आपको दिक्कतें जा रही है, वो आपके लिए डिफ़िकल्टीज़ क्रिएट कर रहा है। मैं आपको यही बोलूँगी कि आप अपने पॉइंट्स पर, आप अपनी बात पर अड़े रहना। अगर आप अपनी बात पर हो कि नहीं मुझे नहीं चाहिए, ये चीज़ें बहुत हो चुकी है, अब नहीं, बस बहुत हो गया, सो आप इस फेज़ से बाहर निकल जाओगे। यही कहीं ना कहीं आपको लो ऑफ एनर्जी या टावर मोमेंट में लेकर जा रही है ये चीज़। या फिर ऐसा हो सकता है कि आप रिलेशनशिप में हो तो आपका on off on off contact चल रहा हो, तो मैं आपको बोलूँगी कि अगर ऐसा कुछ है तो प्लीज़ अपनी एनर्जी को वेस्ट ना करें, अपनी एनर्जी को राइट डायरेक्शन में लगाइए। टाइम बहुत अच्छा है। ये जो टाइम है इस सिचुएशन से बाहर निकलने का टाइम है। मैं आपको वही बोल रही थी, आपको यहाँ स्टक नहीं रहना है, आपको यहाँ अपनी एनर्जी वेस्ट नहीं करनी है, आपको इस सिचुएशन से बाहर निकलना है। सिचुएशन से बाहर तब निकलोगे जब आप खुद क्लियर होगे कि मुझे क्या चाहिए, मुझे ये पर्सन चाहिए या नहीं चाहिए। और अगर आपको नहीं समझ आ रहा या आप बहुत कोशिश कर चुके हो तो आप डिवाइन से प्रेयर करो कि डिवाइन आपके सामने मेरी पूरी कहानी है, आप बताओ मुझे क्या करना चाहिए और कैसे आगे बढ़ना चाहिए। ओके, आपको अभी अपने करियर को लेकर, आपको अभी अपने गोल को लेकर पैशनेट होने के लिए कहा जा रहा है। आपकी नज़र सिर्फ और सिर्फ आपके टारगेट पे रहनी चाहिए। आप लोग चाहो तो आप एक पेपर पे लिख सकते हो कि नेक्स्ट थ्री मंथ में आपको क्या-क्या चीज़ें अचीव करनी हैं, क्या-क्या चीज़ें हासिल करनी हैं।
And right now कोई पर्सन आपके बारे में सोचते हुए मुझे दिख रहा है, कोई लॉन्ग डिस्टेंस में पर्सन है या फिर ये यही पर्सन हो सकता है जो आपकी एनर्जी को डिसबैलेंस कर रहा है, तो वो आपके बारे में सोच रहा है और वो आपके बारे में सोच रहा है तो maybe you are seeing some visions जिसको लेकर आप थोड़े से डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो, आपको समझ नहीं आ रहा कि मैं इस सिचुएशन से, इस प्रॉब्लम से कैसे बाहर निकलूँगी। लॉर्ड गणेशा की तरफ से आपके लिए मैसेज है ब्लेसिंग्स। सो परेशान बिल्कुल नहीं होना है, डिवाइन को पता है, भगवान जी को पता है कि आप बहुत प्योर हार्टेड हो और आपकी लाइफ में बहुत सारी ब्लेसिंग्स आ रही हैं। आपको कहा जा रहा है कि आप अपनी एनर्जीज़ को क्लीन करो, क्लींस करो। आपको देखो ये जो चीज़ है टू बी वेरी ऑनेस्ट मुझे नहीं दिख रहा कि आपके लिए सही रहेगी, तो आपको इसे रिलीज़ करना होगा, आपको कहना होगा I release that negative emotion, I release that pain. आप लोग रिलीजिंग एक्सरसाइज करोगे तो बहुत अच्छा होगा। Okay, let me check more. Determination, ये कार्ड मुझे पाइल नंबर वन में भी दिखा था। ओके, एंड ट्रस्ट, आपको कहा जा रहा है आप मेहनत करते चलो। हो सकता है कि आप लोगों से स्लो हो, बट वो मेहनत, वो ट्रस्ट के साथ आपको आगे बढ़ना है। अगर आपको लाइक कुछ हेल्थ रिलेटेड कुछ दिक्कतें भी है तो वो भी मुझे यहाँ रिकवर होते हुए दिख रही है कहीं ना कहीं। आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। आपको एक प्रॉपर शेड्यूल को फॉलो करने के लिए कहा जा रहा है, आपको अपनी डाइट को प्रॉपर रखने के लिए कहा जा रहा है। और लाइक, अ, देखो एक एंट जो रहती है वो कितनी हार्ड वर्किंग होती है, वी कांट इमेजिन, क्योंकि वो इतनी सी होती है बट अगर उसे खाना चाहिए होता है कितनी मेहनत करती है, कितने बड़े बड़े पीसेस, मतलब लाइक मैंने बहुत बार देखा है जैसे रोटी का जो पीस है अपने लिए तो छोटा होता है बट एंट के लिए थोड़ा बड़ा भी हो जाता है, फिर भी वो उसे कैरी कर लेती हैं। सो एक डिटर्मिनेशन, एक कुछ करने की चाह अगर आपके मन में हो तो आप इम्पॉसिबल को भी पॉसिबल कर सकते हो। See the card is Wednesday. अगर देखा जाए तो वेनसडे का दिन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। Say thank you to universe and अगस्त का मंथ, सो ये अगस्त का मंथ ही चल रहा है। Okay, so March, January, okay, October and February. Like मैं आपको बोलूँगी ये रीडिंग आप मार्च तक कनेक्ट कर सकते हो, इस रीडिंग को क्लेम कर सकते हो, ठीक है। आ, अगर टाइम देखा जाए तो मैं आपको ये बोलूँगी अगर आप बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गए हो, आपको चीज़ें समझ नहीं आ रही हैं, आपको समझ नहीं आ रहा है डिवाइन क्या चाहती है, तो आप डिवाइन से प्रेयर करो और चीज़ों को छोड़ दो डिवाइन के हाथ में। आपको twelve twelve twenty one twenty one angel number दिख सकते हैं। Twelve o'clock is lucky number for you, या लकी टाइमिंग मैं बोल सकती हूँ। Eight o'clock and lucky, yes. तो टाइम में तो कोई कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत ही नहीं है, आपका टाइम बहुत अच्छा चल रहा है। And maybe you are that kind of person जिसे बहुत ज़्यादा एंजल नंबर दिख रहे हो, तो इलेवन इलेवन एंजल नंबर आपको दिख सकता है। ये इलेवन डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। मे बी आपका या आपके घर में किसी का बर्थडे आ सकता है। ट्वेंटी सेवन को आपका बर्थडे हो सकता है, या आपके पार्टनर का, या आपके घर में किसी का, या वन को। Take a screenshot, okay. Twenty nine, twenty twenty nine भी हो सकता है, ट्वेंटी टू भी मुझे यहाँ दिख रहा है एंड थर्टी वन। अगर आपकी यहाँ डेट ऑफ बर्थ नहीं आई तो आपको परेशान नहीं होना है। ये डेट ऑफ बर्थ या ये जो डेट है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी, मैं बस यही बता रही हूँ, ठीक है। लेट्स सी और क्या मैसेजेस हैं। Emperor, okay, nine of wands, ten of wands, okay, and page of wands, okay. So firstly मैंने आपको बोला दोनों ही पाइल में वॉन्ड्स की एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई मुझे दिखी थी एंड एम्परर कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट करता है बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को, बहुत सारी ग्रोथ को एंड यस आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ रही है। इट्स मीनिंग कि अगर आप अपनी लाइफ में सक्सेस को मैनिफेस्ट कर रहे हो तो yes you are become a successful next three month and आप अपनी लाइफ को एक प्रॉपर वे में लेकर आगे बढ़ते हुए चल रहे हो। आप बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करते हुए दिख रहे हो। आप लोग स्पिरिचुअल लाइफ में भी आगे जाते हुए मुझे दिख रहे हो। अगर किसी चीज़ में बहुत ज़्यादा डिले हो रहा है तो मैं आपको यही बोलूँगी, have patience and believe on yourself. जितना स्ट्रॉन्ग आपका ट्रस्ट होगा उतनी चीज़ें अच्छी होगी। अगर कोई चीज़ टाइम लगा रही है इट्स मीन हैव पेशेंस ना, आपको कुछ ना कुछ सिखा कर ही जाएगी, तो थोड़ा सा पेशेंस रखना है। आप कई चीज़ों को ऐसा हो सकता है कि डिफ़िकल्ट बना रहे हो, आप, आप किसी एक ऐसी चीज़ के पीछे भाग रहे हो जिसकी आपको ज़रूरत ही नहीं है, जो चीज़ आपके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। तो मैं आपको यही बोलूँगी, मैंने इसके पहले भी बोला था, जो आपकी एनर्जी को, जो आपकी वाइब्रेशंस को लो करे, ख़राब करे, उन सारी चीज़ों को आपको रिलीज़ करना चाहिए। आप उन सारी चीज़ों को छोड़ कर आगे बढ़ो। अगर आप ऐसा करते हो तो you will see the beautiful result in your life. And एक और चीज़ मैं आपको बोलूँगी, आ, आपके अंदर किसी चीज़ को करने की चाह है तो मैं आपको ये बोलूँगी कि आपको वो काम करना चाहिए। आपको उस चीज़ को करने नहीं करने के लिए बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग नहीं करना है। अगर आप हार्डवर्क करोगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और बहुत पॉजिटिव वे में आप आगे तक जाओगे। So work on your energy, work on your intuition power. I don't know why मैंने इंट्यूशन पावर बोला। आई होप आप लोगों को थर्ड चक्रा पर और रूट चक्रा पे वर्क करना चाहिए। एंड यस, आप अपनी लाइफ में एक स्पिरिचुअल लाइफ में आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हो एंड टॉक्सिक चीज़ों से आप मुझे दूर होते हुए दिख रहे हो एंड बहुत सारी पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही है एंड डिवाइन का आशीर्वाद आपके ऊपर है, तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है। ग्रुप नंबर टू या pile number two, I hope you feel connected this reading और ये रीडिंग आपको अच्छी लगी होगी। I am waiting for your feedback on comment box. अगर आप लोगों को मेरी रीडिंग अच्छी लग रही है तो आप लोग डोनेट कर सकते हो superchat पे, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं U P I I D mention कर दूँगी, आप वहाँ पर भी मुझे डोनेट कर सकते हो।
साथ ही साथ मैं व्हाट्सअप ग्रुप के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगी, तो आप लोग वहाँ से डायरेक्ट व्हाट्सअप ग्रुप में ऐड हो जाना, ठीक है। फॉलो करना मत भूलना Instagram की, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दूसरे चैनल की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। And one more information, please आप लोग पॉजिटिव रहना एंड आपको कमेंट में बोलना है I release negativity, I release toxic relationship, and feedback share करना है कि आपको रीडिंग कैसी लगी, आप कितने पॉइंट्स के साथ कनेक्शन फील कर पा रहे हो, ठीक है। सो मैं बहुत डेस्परेटली वेट करूँगी आप लोगों के कमेंट का। और I don't know ये वीडियो मैं आज रिकॉर्ड कर रही हूँ, आज वेनसडे है तो आज पोस्ट हो जाएगा ये नहीं, बट अगर नहीं भी होता है तो don't worry, timeless reading है, कलेक्टिव रीडिंग है। जब ये वीडियो आपकी आंखों के सामने आया, you need this guidance, okay. और इससे मैं आपके लिए मार्च तक बोलूँगी, थ्री मंथ का था बट आपके इसमें जो मंथ्स आए हैं वो मार्च तक आए हैं, तो मार्च तक आपकी लाइफ में मुझे चेंजेस होते हुए दिख रहे हैं। Take a screenshot and make, आप ये भी कर सकते हो कि कुछ पॉइंट्स मैंने बोले आप उसे राइट डाउन कर सकते हो, ठीक है। सो ये बहुत अच्छा होगा आपके लिए समझने के लिए, और इन चीज़ों को अगर आप फॉलो करते हो you can see the positive changes, ठीक है। अगर कोई मुझसे पर्सनल रीडिंग लेना चाहता है तो मुझे मैसेज कर सकता है Instagram पे या फिर मेल कर सकता है। Thank you so much for watching this reading. Radhe Radhe to all, God bless you to all. I hope you will do your best and you will achieve your goals. And three in one session join करना मत भूलना। मैं बहुत सारी चीज़ें SHARE करती हूँ, आप लोग एक बार प्रोफाइल को यूट्यूब को जा यूट्यूब प्रोफाइल को जाकर चेकआउट कर लेना, live sections and recorded form वाले, ठीक है। और कुछ सजेशन हो तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में दे सकते हो। सो राधे राधे, आप लोग सभी अपना ध्यान रखना, हेल्दी रहना, वेल्दी रहना एंड पॉजिटिव रहना। See you soon in next reading. Bye.